ड्राइनेस की स्किन के लिए फेस पैक की सीरीज चल रही थी। आज मैं आपके लिए एक ऐसा फेस पैक लेके आई हूँ जो दो मिनट में तैयार हो जाएगा और बिल्कुल इजी है और आसानी से अपने किचन में मिल जाएगा और उसको ज़्यादा बनाने में कुछ भी नहीं लगता, सिर्फ दो चीज़ों का उपयोग करना है। और ड्राई से भी ड्राई स्किन होता है उसको भी नमीदार और मुलायम बना देता है। यदि ज़्यादा ड्राई स्किन है तो इसको आप पाँच सात दिन तक कंटिन्यू यूज करें, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। बाकी जो चीज़ें या बाकी जो फेस पैक होता है उसको अपन ज़्यादा यूज करते हैं तो उससे रैशेस भी हो सकते हैं या फिर बार बार इस तरीके से अपन मसाज करते हैं तो उससे स्किन में थोड़ी सी जलन या इचिंग पैदा हो सकती है। लेकिन ये एक ऐसा फेस पैक है जो आपकी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट बना देगा और ग्लोइंग बना देगा। चलिए, जब तक मैं इस फेस पैक को तैयार करती हूँ तब तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही वीडियो को मिस ना करें। इसके लिए आप एक बेल आइकन बटन को भी साथ में प्रेस कर लीजिए। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास में नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। और नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ सरोज चौधरी और मेरे YouTube channel health and fitness world में आप सभी का स्वागत है। चलिए अब फेस पैक तैयार करते हैं। आप देख रहे हैं मैंने इसमें दो चम्मच मलाई की ली है और एक से भी थोड़ा कम चम्मच है वो शहद का लिया है। एक एक से कम चम्मच इसलिए लिया है कि मैं यहाँ पे सिर्फ फेस पे यूज करके दिखा रही हूँ आपको। आपको हर फेस पैक को फेस के साथ में नेक पे भी यूज करना है। और इसमें अगर मलाई में चिकनाई अच्छी नहीं है, आपका बाहर का दूध है, तो इसके अंदर आप ग्लिसरीन का भी उपयोग कर सकते हैं। और अगर चिकनाई अच्छी है तो इसके अंदर आप सिर्फ मलाई और शहद का उपयोग करें। और अगर आप हाथों पे या और कहीं भी इसको अप्लाई कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं, तो इसकी क्वांटिटी उस हिसाब से आप बढ़ा सकते हैं। इसको अच्छे से मैश करेंगे। अब इसको आप फेस पे ब्रश से अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि ये एकदम से इसके अंदर कुछ नहीं मिलाया हुआ है, एकदम पूरा ऑयली और चिकनाई युक्त है। तो इसकी आपको उस तरीके से क्रीम की तरह मसाज करनी है। और सबसे पहले आपको मसाज करनी है हाथ से लगा करके पाँच मिनट तक। फिर उसके बाद में पाँच मिनट तक उसको आप ऐसे ही रहने दें। दस मिनट के बाद में आप फेस को ठंडे पानी से या नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। नॉर्मल मॉइस्चराइजर वो आप लगा सकते हैं, ज़्यादा ऑयली की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये खुद ऑयल होती है और आपकी स्किन इतनी नमीदार बना देगी कि आप दो चार दिन, एक दिन छोड़ के एक दिन वीक में अगर आप यूज करते हैं तो एकदम से नमीदार स्किन बन जाएगी। और जो रेसेस और ड्राइनेस होता है, पपड़ी की जैसे जम जाती है, वो सब धीरे धीरे गायब हो जाएगी, यानी कि वो लेयर्स है वो उतर जाएगी।
इस तरह इस तरह से मसाज करने से स्किन है वो अच्छे से ऑब्जर्व कर ले कर लेती है और पाँच मिनट तक बाद तक अपन रखते हैं तो उसमें नमी बरकरार रह। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ऐसी ही जानकारी के साथ में मैं मिलती हूँ अगले सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार।